नमस्ते, अभिवादन आपका innocent Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। बाजार की बात करेंगे। आज की क्लोजिंग पंद्रह हज़ार बीस के आसपास हुई है, जो कि बढ़िया क्लोजिंग है। हम सपोर्ट के आसपास बंद हुए हैं और ये बढ़िया लेवल्स हैं जहां पर हमने आज क्लोजिंग दी है। क्यों ये बिकवाली हमको देखने को मिली आज? अगर आप देखोगे तो एक बिल्कुल नेगेटिव कैंडल हमको देखने को मिलेगी, जिसमें ऊपर विक भी नेगेटिव साइड का ही इंडिकेशन दे रही है, प्लस कैंडल का जो कलर है वो भी रेड है। तो क्या ग्लोबल मार्केट्स ही थी जिनसे हम टेंशन ले रहे थे? जी हाँ, आज भी वही चीज़ सिनारियो बन के आ रहा था। प्लस आज ऑप्शन डेटा जिस हिसाब से मैं आपको समझाया था वो भी अपना काम कर रहे थे और इसी कारण जो है ऊपर से आपको सेलिंग प्रेशर देखने को मिला बाजार में। कुछ खास यहाँ पर बुरे संकेत नहीं हैं, अभी भी हमारे पास नीचे उस गैप का सपोर्ट अवेलेबल है, प्लस पंद्रह हज़ार का साइकोलॉजिकल सपोर्ट भी अवेलेबल है। पाँच मिनट की कैंडल पे कुछ आपको दिखाना चाहता हूँ मैं। मैंने कल की बाजार वाली वीडियो में आपको एक लेवल आइडेंटिफाई करने के लिए बोला था कि अगर बाजार आ, गिरने लगती है तो पंद्रह हज़ार पच्चीस का लेवल होगा जहाँ पर बाजार सपोर्ट ले सकती है। और ये देखिए पंद्रह हज़ार पच्चीस के आसपास ही बाजार आती है, ऊपर उछल जाती है। और ये छोटा मोटा लेवल मत समझिएगा, पच्चीस से यहाँ पर आप देखिए पचपन, ठीक है, तीस बत्तीस पॉइंट का मोमेंटम निफ्टी के लिए बड़ा होता है। अगर आप फ्यूचर्स में ट्रेड करते हो तो तीस बत्तीस पॉइंट का मोमेंटम मतलब बाईस तेईस सौ रुपये, ठीक है। उसके बाद फिर से बाजार उसी लेवल पे आती है पच्चीस के आसपास और फिर से वहां पर उछल उछाल मारती है सत्तर तक। लेकिन अगली बार क्या होता है, अचानक से सेलिंग प्रेशर आता है तीन बजने से थोड़ा पहले, और वो सेलिंग प्रेशर क्या करता है, बाजार में एक बड़ी बड़ा सेल ऑफ लाता है। वो सेल ऑफ क्लोज टू सत्तर पॉइंट के आसपास का होता है। अगर आप यहाँ से देखोगे तो बाजार ने पंद्रह हज़ार दस साठ पॉइंट के आसपास का वो सेल ऑफ था और वो भी डाइजेस्ट किया बाजार ने, नीचे से छोटी सी बाइंग I, पंद्रह हज़ार बीस के आसपास की क्लोजिंग हुई है। सपोर्ट आपको कल की बाजार वाली वीडियो में बताया जाता है, ठीक, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस। अब NIFTRADER पैटर्न वालों की बात कर लेते हैं। तीन मिनट की कैंडल पे आपको परफेक्ट बाई सिग्नल मिलता है, आपको बाई साइड का ट्रेड लेना था और आपको यहाँ पर सारे के सारे टारगेट मिलते हैं निफ्टी में, ठीक है। और उसके बाद जो दूसरा ट्रेड हम लेते हैं दस मिनट की कैंडल पे, यहाँ पर भी हमको बाई सिग्नल ही मिल जाता है, जबकि बस थोड़े से मार्जिन के साथ अगर हम थोड़ा मतलब होता है ना कि थोड़ी एक कैंडल इधर उधर की बात हो गई, अदरवाइज हम यहाँ पर सेल सिग्नल पाते हैं और बहुत ही परफेक्ट हमारा जो है टारगेट हिट होता। बाकी कोई बात नहीं, यहाँ पर हमारा स्टॉप लॉस गया। अब मैं आपसे कुछ एक बात कहना चाहता हूँ। कुछ लोग थोड़े से बोर हो जाते हैं, sir target stop loss target stop loss क्या करें। देखो, एक होता है बंदा ऑप्शन राइटर, वो डेली पैसा कमाता है, ठीक है, लेकिन महीने में एक दो दिन, तीन दिन, चार दिन वो बड़ा नुकसान करता है। आप इसमें आना चाहते हो या ऑप्शन बायर बनना चाहते हो जो डेली पैसा कमाएगा, तीस दिन अगर बाईस ट्रेडिंग सेशन है तो वो हो सकता है अठारह से बीस दिन पैसा गंवाए, वो एक ही दो तीन दिन कमा पाता है। जिस दिन वो कमाता है वो बड़ा पैसा कमाता है, इसी के चक्कर में वो लगा रहता है। और ऑप्शन राइटर क्या करता है, वो किस चक्कर किस चक्कर में लगा रहता है, वो थोड़ा थोड़ा करके ज़्यादा बना लेगा, बूंद बूंद से घड़ा भरता है और अपने स्टॉप लॉसेस को मैनेज करते हुए वो इस इससे बहुत ही बेहतरीन प्रॉफिट जनरेट करता है। ऑप्शन बायर क्या करता है, वो अलग लेवल पे काम करता है। अब हम आप जो ट्रेड कर रहे हैं वो फ्यूचर्स में ट्रेड कर रहे हैं, कैश मार्केट में, यहाँ पर ना टाइम वैल्यू का कोई इशू है ना कुछ। तो आपसे मैं क्या रिक्वेस्ट करता हूँ कि बाईस दिन में से आपको सिर्फ चार और छः दिन अपने आप को प्रॉफिट में लेके आना है। उसके अलावा आप कॉस्ट पे रहोगे, छोटा मोटा प्रॉफिट छोटा मोटा लॉस, जैसे आज आप छोटे मोटे प्रॉफिट में हो, क्योंकि एक टारगेट एक स्टॉप लॉस का मतलब है कि आप अपने रिस्क को मैनेज करोगे। दूसरे ट्रेड में जहाँ पर आपको स्टॉप लॉस मिल रहा है वहां पर जब आप रिस्क मैनेज करते हो तो कम से कम ब्रोकरेज अपनी जेब से नहीं देते हो, और जब ये सिनारियो बनता है तो आप ओवरऑल प्रॉफिट में ही रहते हो। टारगेट एंड स्टॉप लॉस पे भी आर आर मैटर करता है। जो लोग ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का यूज करते हैं वो भी कुछ बेहतर कर सकते हैं। अलग अलग लेवल का सिनारियो बनता है। अब आपके लिए सबसे बेस्ट केस सिनारियो क्या होता है कि आप अपने आप को आइडेंटिफाई करो आप किस कैटेगरी में आते हो। मैं पहले भी कह चुका हूं कि जो हमें दो दिन पहले देखने को मिला था, हमारे सारे के सारे टारगेट आ रहे थे, वो आपको डेली देखने को नहीं मिलेगा। बहुत से दिन, बहुत ज़्यादा दिन ऐसे जाएंगे हमारे एक टारगेट एक स्टॉप लॉस, एक टारगेट एक स्टॉप लॉस। कभी कभी ऐसा भी होगा दोनों स्टॉप लॉस चले गए। ये वर्स्ट डे हमारे होते हैं, उसी के सामने बेस्ट डेज भी आते हैं। अब आपको उस पर कमांड हासिल करना है। बैक टेस्टिंग जैसे मैंने आपको डेटा करके दिया हुआ है, ऐसे ही आप खुद भी बैक टेस्टिंग करते रहिए जिससे कि आपको कॉन्फिडेंस आ सके। खैर, अब स्टॉक्स की बात करते हैं। NIFTRADER पैटर्न वालों के लिए आज का दिन बिल्कुल फ्लैट सा गया है। tata motors की बात करें तो यहाँ पर अगर आप देखोगे सिनारियो तो रिजल्ट के बाद एक बड़ी प्रॉफिट बुकिंग हमको देखने को मिली है। रिजल्ट बुरा नहीं है, मैं बार बार ये चीज़ कह रहा हूँ। यहाँ पर जो प्रॉफिट बुकिंग आई है वो मैनेजमेंट की कमेंट्री पे आई है। प्लस होता है ना कि छोटे इन्वेस्टर्स जो है वो थोड़ा सा पैनिक कर जाते हैं लॉसेस को देखकर। जिस तरीके से वॉल्यूम बढ़ा है वो अच्छा सिग्नल बिल्कुल नहीं दे रहा है। Let's hope for the best की जो गिरावट है वो यहाँ पर रुके। तीन सौ दस से तीन सौ बारह के लेवल पे बड़ा सपोर्ट अवेलेबल है tata motors के लिए। देखते हैं इसमें क्या होता है। reliance की बात करेंगे, यहाँ पर भी वॉल्यूम बढ़ा है और ये वॉल्यूम बढ़ रहा है ऊपर से जब सेलिंग आ रही है। एक समय reliance दो हज़ार दस के आसपास ट्रेड कर रहा था और वहाँ से पंद्रह पॉइंट सोलह पॉइंट नीचे बंद होने का मतलब है कि reliance पौने एक परसेंट के आसपास वहां से गिरावट दिखाया है, जो कि एक बड़ी गिरावट हम कह सकते हैं। जिस तरीके से मार्केट पौने एक परसेंट के आसपास एक समय लोज पे ट्रेड कर रही थी, उतनी गिरावट reliance में ऊपर से आई है। तो इस पे भी आप नज़र बनाकर रखिएगा। ये लेवल थोड़ा सा कमज़ोर होता हुआ दिखाई दे रहा है, जिसको हम बड़ा लेवल मान रहे थे, टूटने पे reliance भाग जाएगा। BHARTI AIRTEL रिजल्ट से जस्ट पहले, रिजल्ट के जस्ट बाद इसमें बड़ी गिरावट जारी है। नीचे सपोर्ट अवेलेबल है तो पाँच सौ अठारह के आसपास आए तो आप टेक्निकल व्यू लेकर के इसमें बाइंग इनिशिएट कर सकते हो। आज एक स्टॉक पोर्टफोलियो का भी हमारे वी I P, इस पे काफ़ी ज़्यादा क्वेरी आई और अगर वॉल्यूम आप देखेंगे तो बहुत तगड़े से वॉल्यूम बढ़ा है। इससे पहले जब ऐसा वॉल्यूम बढ़ता है तो इसमें एक बड़ा मोमेंटम आ जाता है। आप यहाँ पर देख सकते हो ग्रीन कैंडल और बड़ा मोमेंटम, आप यहाँ पर देख सकते हो ग्रीन कैंडल बड़ा मोमेंटम।
आप यहाँ पर देख सकते हो ग्रीन कैंडल एक मोमेंटम आया लेकिन वो सेल ऑफ में चला गया, लेकिन फिर से कुछ खास आपको डेंट यहाँ पर देखने को मिला नहीं। ठीक है, तो मोमेंटम आ जाते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ आप यहाँ पर खरीदारी कर लो, थोड़ा सा नज़र बनाकर रखिएगा, काफ़ी दिन से पोर्टफोलियो में है ये हमारे और परेशान करके रखा हुआ था, अभी तो छोटा सा प्रॉफिट दिया है होली वालों को। खैर ये उन चुनिंदा स्टॉक में से है जो एकदम परेशान करके रख देता है। EASEMYTRIP देख लीजिए नीचे कितना भयंकर वॉल्यूम बढ़ गया इस रेड कैंडल पे ऊपर से जो सेल ऑफ आया। कल के आसपास की ही क्लोजिंग यहाँ पर मिली है दो सौ तीस, दो सौ बत्तीस, दो रुपये ऊपर आज की क्लोजिंग पाया है। देखते हैं यहाँ पर क्या होता है, लेकिन ऊपर के लेवल पे जो फंसे हैं उनको निकलने तो आसानी से दिया नहीं जाएगा, या तो एक डिप दिलाई जाएगी या फिर कुछ अलग लेवल का हो रहा है। मुझे बात यहाँ पर एग्जैक्टली नहीं समझ में आई, लेकिन ऑपरेटर अपना खेल खेल रहा है, ये बात बिल्कुल साफ साफ दिख रही है। इंडेक्सेस की बात करें तो केवल निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी, वो भी बदौलत किसके, वो भी बदौलत Hindustan petroleum, U B L, L T I foods के, इन्हीं के कारण ये जो इंडेक्स है वो ग्रीन में बंद हुआ। बाकी अगर आप बड़ा श्रेय देना चाहते हो तो वो है जो गिरावट वाले स्टॉक्स थे वहाँ पर वेटेज उनका काफ़ी कम है, जैसे P N B, Adani enterprises, Indigo, N M D C, Vedanta, इन सब के वेटेज इस इंडेक्स में काफ़ी कम है और जिसी जिस कारण ये इंडेक्स जो है वो ग्रीन में बंद हो पाया है। बाकी अदानी ट्रांसमिशन, अदानी ग्रीन जैसे स्टॉक्स काफ़ी बेहतरीन पॉजिटिव मोमेंटम दिखा रहे थे, जो काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट किया इस इंडेक्स को। ठीक है, निफ्टी फिफ्टी की अगर बात करेंगे तो कोल इंडिया आप देख लीजिए वापस आ रहा है रडार पर, बड़ा वॉल्यूम हुआ है यहाँ पर और बड़ा धमाका भी आज इसने किया, पौने चार परसेंट के आसपास की तेजी इंट्राडे के दौरान दिखा रहा था। गिरावट में टॉप लूजर था tata motors. रिजल्ट के बाद लोगों को बहुत बड़ी पैनिक समझ में आ रही है और इस कारण वो यहाँ पर बिकवाली किए हैं। क्या ये पैनिक समाप्त हो जाएगी? ज़्यादा चांसेस इसी के हैं, लेकिन आपको ट्रेंड पे ही ट्रेड लेते रहना है। अगर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, या तो आपको बेटर एवरेज करने का रेट मिलेगा या फिर आपको बेहतर रिटर्न मिल जाएगा। ठीक, गिरावट में कुछ खास बड़ा नंबर था नहीं, लेकिन फिर भी ये जो गिरावट आई है ये हैवी वेट्स के सपोर्ट के कारण, मतलब सपोर्ट नहीं मिल पाया इस कारण आई है, क्योंकि जब आप निफ्टी बैंक में जाकर देखोगे तो गिरने वाले में Kotak bank, H D F C bank, I C I C I bank, जब यही बैंक सवा सवा परसेंट गिरे रहेंगे तो ना निफ्टी संभल सकती है, ना बैंक निफ्टी संभल सकती है, ना निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज संभल सकती है। अगर आप निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज को देखोगे ये एक परसेंट के आसपास की बड़ी गिरावट दिखाई है, जिसका सबसे बड़ा श्रेय H D F C, Bajaj Finserv, ठीक है, और श्रीराम ट्रांसपोर्ट फाइनेंस को जाता है। ठीक, इसके अलावा सब कुछ नॉर्मल नॉर्मल सा चल रहा था सारे इंडेक्सेस में। आ, हम आ, मिड कैप की अगर बात करें तो सन टीवी यहाँ पर पॉजिटिव मोमेंटम देखिए नीचे से कितना बेहतरीन आ रहा है, और गिरावट में आप देख लीजिए कोफोर, जिंदाल स्टील, सेल, ये स्टॉक्स लगातार गिर रहे हैं स्टील सेगमेंट के, और यहाँ पर जो गिरावट है वो बिल्कुल प्रॉफिट बुकिंग का ही हिस्सा है। तो बस आज की वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं। NIFTRADER पैटर्न वालों, ट्रेडिंग माइंडसेट एंड साइकोलॉजी पे हम एक वीडियो लेकर आएंगे, क्योंकि काफ़ी लोगों को इससे इशू आ रहा है, वो हैंडल नहीं कर पाते हैं। जब उनको लॉसेस होते हैं वो सोचते हैं कि नहीं नहीं हम रुके रहें रुके रहें। कुछ लोग इस पर बोले हैं कि हम स्टॉप लॉस नहीं ले पाते हैं, क्या करें। देखो अभी तो आप बच जा रहे हो स्टॉप लॉस ना लेकर के, लेकिन जब हो जाएगा ना कि बाज़ार एक ट्रेंड में चली जाएगी आपके अगेंस्ट, तब वहाँ पर आपको ये बात पता चलेगी। क्योंकि मैं ये बात इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि एक नहीं दो नहीं उससे ज़्यादा लोगों ने ये बात बोली कि सर अगर हम स्टॉप लॉस नहीं लगाते तो हम यहाँ पर प्रॉफिट में होते, क्योंकि पैटर्न ने सही चीज़ बताई थी और उधर ही मोमेंटम भी आया। तो ये तो ठीक है, शॉर्ट टर्म के लिए सही है। और आपको मैं बता दूं कि स्टॉप लॉसेस हंट कराना ये बड़े प्लेयर्स की सबसे बड़ी ट्रिक में से एक है, क्योंकि वो जब हिट होता है तो स्टॉक में एक बढ़िया इंटेंस मोमेंटम आ जाता है और वही वो उनको चाहिए होता है। तो आपको यहाँ पर अपने लेवल पे कुछ ना कुछ स्मार्ट डिसीजन लेना ही पड़ेगा, चाहे स्टॉप स्टॉप लॉस को आप स्मार्ट तरीके से यूज करो चाहे जो करो, बिना स्टॉप लॉस के इस बाज़ार में सर्वाइव करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। ये मैं पर्सनल एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ, अनटिल एंड अनलेस कि आप कोई हेजिंग वगैरह कर रहे हो, वो भी आ, वहाँ पर रिटर्न काफ़ी कम होता है और वहाँ पर दिमाग काफ़ी ज़्यादा लगाना पड़ता है। यहाँ पर क्या है, आपको शुरू के एक डेढ़ घंटे में ट्रेड करके फिनिश करना है सब कुछ, तो अपने हिसाब से सिचुएशन हैंडल कीजिए। बाकी हम कोशिश करेंगे इस पर एक अलग से वीडियो बना दें। ट्रेडिंग में रोज़ प्रॉफिट नहीं होगा, हमको सिर्फ चार से छः से सात दिन चाहिए प्रॉफिट, बाकी दिन हम कॉस्ट पे भी रहेंगे, चलेगा जैसे कि आज का दिन गया। मिलेंगे फिर से, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत आभार। अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिए। नमस्कार।